Hello students, I am Dr. Vinod Kamble. In this video we are going to see the essentials of a business letter. मतलब कि एक Business Letter में क्या-क्या चीजें जरूरी होती है। सबसे पहले है क्लैरिटी। Now clarity जो होती है वो Business Letter का सोल होती है। सोल का मतलब आत्मा होती है। Business Letter का जो मैसेज होता है वो एकदम क्लियर होना चाहिए। जो भी वर्ड्स हम लोग यूज कर रहे हो वर्ड्स एकदम सिंपल और कॉमन होने चाहिए। बहुत ज्यादा टेक्निकल वर्ड्स यूज करना या डबल मीनिंग वाले वर्ड्स यूज करना या कभी-कभी शॉर्ट फॉर्म्स यूज किए जाते हैं, तो ये सब चीजों को अवॉइड करना चाहिए। मतलब Business Letter के अंदर टेक्निकल वर्ड्स या डबल मीनिंग वाले वर्ड्स या शॉर्ट फॉर्म्स वगैरह जो है यूज नहीं करने चाहिए। लेटर के अंदर जो भी नाम या फिगर्स हम लोग लिख रहे हैं वो लेटर का काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और ये जो नाम या फिगर्स लिख रहे हैं वो करेक्ट और क्लियर होना चाहिए। जैसे हम लोग मिस्टर ए को लेटर लिख रहे हैं लेकिन वहाँ पे बाय मिस्टेक हमने मिस्टर बी लिख दिया, तो ऑब्वियसली उसके वजह से क्या होगा, सामने वाले पे एक रॉन्ग इंप्रेशन क्रिएट होगा। या फिर हम लोग किसी कस्टमर को लेटर लिख रहे हैं ये इन्फॉर्म करने के लिए कि आपका टेन थाउजेंड जो है अभी भी आउटस्टैंडिंग है तो आप वो जल्दी जल्दी पे करो, पर बाय मिस्टेक हमने वहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड लिख दिया, तो हमने यहाँ पे क्या किया, रॉन्ग फिगर लिखा हुआ है। तो हम लोग लेटर के अंदर जो भी नाम लिखते हैं, जो भी फिगर्स लिखते हैं वो एकदम करेक्ट और एकदम क्लियर होने चाहिए। Next is conciseness. Now conciseness का मतलब क्या होता है, जो लेटर होता है वो एकदम ब्रीफ होना चाहिए। लेटर के अंदर हम लोग को मिनिमम वर्ड्स यूज करने हैं। अननेसेसरी या इररिलेवेंट इंफॉर्मेशन जो होती है वो हम लोग को Business Letter के अंदर नहीं लिखनी चाहिए, हो सके उतना उसको अवॉइड करना चाहिए। अगर लेटर हमारा ब्रीफ होगा या मिनिमम वर्ड्स में होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, जो भी रीडर है उसको पढ़ने में आसानी होगी, उसका टाइम सेव होगा और वो मैसेज जो होता है उसको इफेक्टिवली समझ में आएगा। अगर सपोज हम लोग बहुत लेंदी लेटर लिखते हैं या उसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमने लिखी हुई है तो उसकी वजह से सामने वाला पर्सन जो उसको कंफ्यूजन क्रिएट होगा और उसको वो लेटर जो है वो इफेक्टिवली समझ में आएगा नहीं। तो इसके लिए जब भी हम लोग Business Letter लिखते हैं तो उसको हम लोग को कम से कम वर्ड्स में ब्रीफ में लिखना चाहिए, उसको कंसाइजनेस बोलते हैं। Third one is completeness. अभी जो भी लेटर लिखा जाता है उसके वजह से रीडर को कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए। लेटर के अंदर सब्जेक्ट मैटर के रिलेटेड जो भी फैक्ट या जो भी फिगर्स है वो वहाँ पे कंप्लीटली मेंशन की रहने चाहिए। अगर लेटर इनकम्प्लीट होगा तो उसकी वजह से जो भी डिजायर्ड रिजल्ट हम लोग चाहते हैं वो डिजायर्ड रिजल्ट यहाँ पे अचीव होगा नहीं। जैसे कि सपोज हम लोग कस्टमर को लेटर लिख रहे हैं आउटस्टैंडिंग के बारे में, तो जब भी हम लोग लेटर लिखते हैं तो फर्स्ट पैराग्राफ में हम लोग को उनको लिखना चाहिए कि हमने आपको ये गुड्स बेचे थे, उसकी ये वैल्यू थी और ये डेट को हमने ये गुड्स आपको बेचे थे। फिर सेकेंड पैराग्राफ में हमको लिखना है कि आपने इतना पेमेंट किया है और इतना पेमेंट आपका बाकी है। और फिर थर्ड पैराग्राफ में हम लोग को लिखना चाहिए कि जो भी आपका बैलेंस अमाउंट है वो हम लोग को पंद्रह दिन में, मतलब ये डेट तक पे कर दो। तो इस तरीके से लेटर क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। वहाँ पे हमने ये भी मेंशन किया है कि हमने क्या बेचा था और कितने अमाउंट में बेचा था और कौन से डेट पे बेचा था।
फिर हमने वहाँ पे ये भी लिखा है कि उनका कितना अमाउंट बैलेंस है और फिर हमने वहाँ पे लिखा है कि वो जो बैलेंस अमाउंट है वो कस्टमर को कितने दिनों में पे करना है। तो सारे फैक्ट को और सारे फिगर्स को, मतलब सारी जो इंफॉर्मेशन है और सारे जो नंबर्स है वहाँ पे प्रॉपरली लिखी हुई है। तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो कस्टमर है वो प्रॉपरली उसके ऊपर एक्शन लेगा। अगर सपोज हमने आधी अधूरी इंफॉर्मेशन ली, मतलब डायरेक्टली हमने लेटर में लिखा कि आपका इतना पैसा बैलेंस है और इतने दिनों में हम लोग को वो पे करो, तो कभी-कभी ऐसे हो सकता है कि कस्टमर को ये पता नहीं चलेगा कि जो बिजनेसमैन ने लेटर लिखा है वो कौन से आउटस्टैंडिंग के बारे में लिखा है। तो यहाँ पे क्या करना चाहिए, कंप्लीट इंफॉर्मेशन अगर हम लोग देंगे तो उसके हिसाब से जो रिसीवर है वो एक्शन लेगा। सो Business Letter जो कंप्लीट होना चाहिए। Next one is courtesy. Now courtesy का मतलब क्या होता है कि जो भी हम लोग लेटर लिख रहे हैं वो लेटर की लैंग्वेज एकदम पोलाइट और काइंड होनी चाहिए, क्योंकि कर्टसी की वजह से क्या होता है कि जो भी रीडर है वो फेवरेबल रिस्पॉन्स देता है। अगर सपोज हमने हार्श या रूड वर्ड्स यूज किए या इंसल्टिंग कोई भी रिमार्क वगैरह दिया, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो कस्टमर है उसके ऊपर हमारा एक रॉन्ग इंप्रेशन क्रिएट होगा और शायद तक वो कस्टमर हमारे साथ बिजनेस जो है कंटिन्यू नहीं करेगा या वो हमारे प्रोडक्ट को परचेस करेगा नहीं। तो अगर हम लोग को कस्टमर के साथ अच्छा रिलेशन रखना है, प्लस हम लोग चाहते हैं कि कस्टमर जो है हम लोग को फेवरेबल रिस्पॉन्स दे, मतलब जैसे कि हम लोग उनसे पेमेंट की एक्सपेक्टेशन करते हैं तो पेमेंट जल्दी जल्दी आए, तो हम लोग को उसके लिए क्या करना चाहिए, कर्टसी यूज करनी चाहिए, मतलब पोलाइट और काइंड लैंग्वेज को हम लोग को लेटर में यूज करना चाहिए। फिर है करेक्टनेस। अभी जो भी हम लोग Business Letter लिखते हैं उसके अंदर की इंफॉर्मेशन या मैसेज जो होता है एकदम करेक्ट होना चाहिए। कोई भी फिगर के अंदर या फैक्ट के अंदर मिस्टेक नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बोला कि हमने जब लेटर लिखा तो लेटर में हमने पहले ही लिखा कि कौन से गुड्स हमने उनको बेचे थे, कौन से डेट को बेचे थे और कितने अमाउंट की गुड्स बेचे थे। तो जो भी इंफॉर्मेशन हम लोग लिख रहे हैं या जो भी नंबर्स हम लोग लिख रहे हैं, जैसे दस हजार रुपए की गुड्स बेचे थे तो वहाँ पे दस हजार ही आने चाहिए। वहाँ पे अगर हम लोग ने बाय मिस्टेक ट्वेल्व थाउजेंड लिख दिए, it means हम लोग क्या कर रहे हैं, वहाँ पे फिगर्स में मिस्टेक कर रहे हैं। तो इस तरीके से लेटर के अंदर किसी भी तरीके का मिस्टेक नहीं होना चाहिए। प्लस जब भी हम लोग Business Letter लिखते हैं तो उसके अंदर कोई भी ग्रामेटिकल एरर नहीं होना चाहिए, कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। तो जब भी हम लोग लेटर भेजते हैं तो उसके पहले हम लोग को लेटर का ग्रामर जो है वो चेक करना चाहिए, स्पेलिंग जो है वो एक बार चेक करना चाहिए। Next one is coherence. Now coherence का मतलब क्या होता है कि Business Letter का एक लॉजिकल सीक्वेंस होना चाहिए। लॉजिकल सीक्वेंस का मतलब क्या होता है कि जो भी मैसेज है उसको अलग-अलग पैराग्राफ में डिवाइड करना है, सारे पैराग्राफ जो है उसको लॉजिकली अरेंज करना है और पैराग्राफ जो है एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होने चाहिए। इसका ऑलरेडी मैंने आपको एग्जांपल दिया है, जैसे तीन पैराग्राफ का अगर हम लोग लेटर लिख रहे हैं तो फर्स्ट पैराग्राफ में हमने लिखा कि आपको हमने ये डेट को ये टाइप के गुड्स बेचे थे जिसकी ये वैल्यू थी। फिर दूसरे पैराग्राफ में हमने लिखा कि वो जो गुड्स की वैल्यू थी उसमें से आपने इतना पेमेंट हमको किया है और इतना पेमेंट आपका अभी भी आउटस्टैंडिंग है। और थर्ड पैराग्राफ में हमने लिखा कि आपका जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो हम लोग को ये डेट तक आप पे कर दीजिए। तो देखो यहाँ पे हर एक पैराग्राफ जो लॉजिकली अरेंज किया है, हर एक पैराग्राफ जो एक दूसरे से कनेक्टेड है।
तो इस तरीके से लेटर जो है वो लॉजिकल सीक्वेंस में होना चाहिए, प्रॉपर पैराग्राफ में होना चाहिए। And last and important thing is consideration. Now consideration means you attitude. You attitude का मतलब क्या होता है, जब भी हम लोग लेटर लिखते हैं तो हम लोग को रीडर के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना चाहिए। मतलब राइटर जब भी लेटर लिखता है तो उस समय पे उनको रीडर को इंपॉर्टेंस देना चाहिए। रीडर का अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको कंसिडर करना चाहिए, उसके प्रॉब्लम को समझ के यहाँ पे लेटर लिखना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने कस्टमर को गुड्स बेचे हैं और वो जो कस्टमर है उसको काफी ज्यादा लॉस हुआ है, तो ये फैक्ट हमको पता है। तो जब भी हम लोग लेटर लिखते हैं तो हम लोग को वहां पे लिखना चाहिए कि हमको पता है कि आपको काफी ज्यादा लॉस हुआ है, तो हम लोग आपको और फाइव परसेंट डिस्काउंट देते हैं और आप हमको ये पेमेंट जो है वो इतने दिनों में पे कर सकते हो। तो इस हिसाब से यहाँ पे बिजनेसमैन ने क्या किया कि सामने वाला जो रीडर है उसको इंपॉर्टेंस दिया, उसके प्रॉब्लम को कंसिडर किया और उसके हिसाब से यहाँ पे लेटर लिखा। इसकी वजह से क्या होगा, रीडर जो होते हैं वो मोटिवेट होते हैं और फिर बाद में वो उसके हिसाब से एक्ट करते हैं। मतलब वो रीडर को हमने फाइव परसेंट का डिस्काउंट दिया है तो रीडर अभी क्या करेगा, हमारा जो भी बैलेंस पेमेंट है वो हम लोग को जल्दी से जल्दी रीपे करने की कोशिश करेगा। सो, जब भी हम लोग लेटर लिखते हैं तो you attitude रखना बहुत जरूरी है। हम लोग को लेटर जो है वो रीडर को समझ के लिखना चाहिए, उसके प्रॉब्लम को हम लोग को कंसिडर करना चाहिए जब भी हम लोग लेटर को लिखते हैं तभी। So this was all about essentials of a business letter. ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.